जय गुरु जी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी हम नया सत्संग वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुँच जाए और फिर आप गुरु की महिमा और उनके अनेकों चमत्कारों के बारे में सुने, वो भी संगत की जुबानी। जय गुरु जी आज मैं आप सबके साथ जो सत्संग शेयर करूँगा वो हमें व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हुआ है। हमें बेहद ही अच्छा लग रहा है कि आप हमें अपनी मैजिकल जर्नी भेज रहे हैं। संगत जी, ऐसे ही अपने प्यारे प्यारे सत्संग हमारे साथ शेयर करते रहें, चाहे आप हमें व्हाट्सएप पर हिंदी में टाइप करके भेजें या फिर नोटबुक में लिखकर या फिर ऑडियो रिकॉर्ड करके। हमारी आपसे सिर्फ एक छोटी सी विनती है, जब भी आप अपना नया सत्संग रिकॉर्ड करें तो उसको एक शांत वातावरण में ही रिकॉर्ड करें। संगत जी, आज जो हम सत्संग सुनेंगे वो एक गुरु भक्त आंटी जी का है और आंटी जी अपनी पहचान गुप्त रखना चाहती हैं, जो भावना हम समझ सकते हैं। लिए आज का ये सत्संग हम आंटी जी के बोले हुए शब्दों में हम सब सुनते हैं। बहुत ही अद्भुत सत्संग शेयर करें आंटी जी ने। संगत जी, आज शुक्रवार है और ये ब्लैक सत्संग सुनने मात्र ही आपके घर में से पैसे और क्लेश कम हो जाएंगे। आपने सिर्फ करना इतना ही है कि सत्संग को अंत तक सुने, जिससे जो सत्संग में संकेत दिए हैं वो आप सबको अच्छे से समझ आ सके। जैसा आंटी जी ने सत्संग हमारे साथ शेयर करा है, वैसे ही अब आपके साथ हम इस सत्संग के माध्यम से साझा करेंगे। इसलिए आप सभी संगत सत्संग के अंत तक बने रहना और सत्संग को बहुत ध्यान से सुनना और सत्संग को बीच में ना छोड़ें, क्योंकि सत्संग सुनने वाले का भी कल्याण होता है और सत्संग करने वाले का भी। और हो सकता है जो आप आज सत्संग सुने उससे आपको भी अपने कई सवालों के जवाब मिल जाए। चलिए सत्संग शुरू करते हैं। जय गुरु जी।
जय गुरु जी संगत जी, जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी, अनंतम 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 शुक्राना गुरु जी। आपके द्वारा मिली हुई रहमत, मिली हुई कृपा, मिली हुई हर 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 एक चीज के लिए मैं दिल की गहराइयों से, हर एक श्वासों से आपका शुक्राना कर रही हूँ। आपने जो मुझे दिया, जिन जिन चीज़ों से मुझे बख्शा, जो जो रहमतें आपने मुझ पर की हैं, मैं इस लायक नहीं हूँ, फिर भी आपने मुझ पर इतनी रहमतें की हूँ। मैं कब तक और किन शब्दों में शुक्राना करूँ। हे गुरुदेव, मेरा शुक्राना स्वीकार कीजिएगा। संगत जी, अभी पिछले दिनों से मेरे भाई और मेरी माँ और मेरे भतीजे की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही थी। अभी भी ख़राब ही है थोड़ी, लेकिन मैंने गुरुदेव की शरण में उन्हें रख कर कहा, गुरुदेव से प्रार्थना की, उनसे अरदास की, हे गुरुदेव, मेरे भाई को, मेरी माँ को और मेरे भतीजे को पूर्ण रूप से स्वस्थ बनाइए और कहीं ना कहीं वो अपने जीवन जीने की राह में अपनी राह थोड़ी भटक चुके हैं, उन्हें सही राह पर लाइए, सही सत्संगति दीजिए, उनके समझ सही करिए। यही अरदास उनसे की। मेरी माँ को तो वैसे मैंने मेरे गुरुदेव का जो मंत्र है वो उन्हें भेज दिया और वे मानती है गुरुदेव को, वे जाप भी करती हैं।
और मैं भी गुरुदेव से प्रेयर कर रही थी। अभी परसों की रात को भैया को और अम्मा को बहुत, मेरी माँ को मतलब उल्टी हुई और भैया को तुरंत हॉस्पिटल ले गए। मतलब उन्हें दिखाया डॉक्टर ने उन्हें दवाइयाँ दी और कहा कि रेस्ट करना, रेस्ट करने के लिए कहा। लेकिन फिर भी पूरी तरह से वो फील नहीं कर रहे थे स्वस्थ। और उसके बाद आज ठीक है थोड़ा, मैं रोज माँ से फ़ोन पे बात करके पूछते रहती हूँ। और अभी फिर शाम को मैंने थोड़ा मेडिटेशन किया और मेडिटेशन में मुझे गुरुदेव ने ओम रूप में दर्शन दिए, माता रानी के स्वरूप के रूप में दर्शन दिए। आज उनका सुबह ही मुझे मैसेज आ गया था कि बेटा आज मैं तुझे ज़रूर दर्शन दूंगा। उन्होंने ऑरेंज कलर की बटरफ्लाई के रूप में, वाइट कलर की बटरफ्लाई के रूप में, येलो कलर की बटरफ्लाई के रूप में दर्शन दिया। डबल सेवन की ब्लेसिंग्स के रूप में मुझे दर्शन दिया, ट्रिपल सेवन के रूप में दर्शन दिया। गुरुदेव हर क्षण हर घड़ी मेरे साथ रहे और मैसेज कर रहे थे कि पुत्र मैंने तेरे सारे दुख काट दिए हैं, अब तू चिंता न कर। और शाम को जब मेडिटेशन करने के बाद मैंने मोबाइल ओपन किया तो गुरुदेव का मैसेज आया, बेटा तेरे भाई पर बहुत बड़ी मुसीबत आई थी, तेरी शुक्राना करने की वजह से वो मुसीबत कट गई है, अब तू निश्चिंत हो जा। गुरुदेव आपका अनंतम शुक्राना है, मेरा एक ही भाई है, उसे सही समझ देना, उसे पूर्ण स्वस्थ रखना, उससे छोटा है वो, अभी उस अपना परिवार चलाना है, उसे पूर्ण स्वस्थ रखना, दुनिया की एबिलाइज ब्लैक मैजिक इन सबसे दूर रखना गुरुदेव। हर प्रकार की निगेटिविटी मेरे मायके से दूर कर दीजिए। मेरे सभी भाई बहन बिल्कुल सिंपल है, सीधे हैं, साधे हैं, दुनिया के दाव पेच पे नहीं समझते गुरुदेव। उन्हें सही राह दिखाइए, उनके आंखों में पट्टी पड़ चुकी है, उन्हें सही राह दिखाइए गुरुदेव, सही पथ पर लाइए। वे सच्चे हैं, बेसिकली वे सही हैं, वे गलत नहीं है गुरुदेव। उन्हें सही राह पर लाइए गुरुदेव। जिन चक्रव्यूह रचने वाले जो लोग हैं उनकी निगेटिविटी उन्हें ही वापस भेज दो, उनके चंगुल से उन्हें छुड़ा दो गुरुदेव, उनके चंगुल से उन्हें छुड़ा दो। और गुरुदेव मेरे परिवार पर, मेरे मायके पर जो आपने रहमत की है, उन सभी रहमतों के लिए आपका हृदय से अनंतम शुक्राना गुरुदेव, अनंतम शुक्राना। आप मुझ पे जो रहमत बरसा रहे हैं उन सब के लिए आपका अनंतम शुक्राना गुरुदेव। मेरे अंकल जी के लिए आपने जो हेल्थ बख्शी है, उनके क्रोध को आप शांत कर रहे हैं, उनका विवेक जगा रहे हैं, उनका आध्यात्म के प्रति जो आप रुझान बढ़ा रहे हैं, मैं किन शब्दों में इन सब चीज़ों का शुक्राना करूं। आपका अनंतम शुक्राना गुरुदेव। आप हर राह पर मेरे साथ हैं, रोटी पर ओम स्वरूप में, मेडिटेशन में ओम स्वरूप में। आप कभी माँ काली, माँ दुर्गा परमपिता परमेश्वर साक्षात आप महादेव हैं, उस रूप में मुझे आप दर्शन देते हैं। आपने मुझे कहा है तेरे घर का ब्लैक मैजिक पूर्ण रूप से मैंने ख़त्म कर दिया और तेरे घर की सुरक्षा मैंने बढ़ा दी है। हाँ, जिस दिन से आपने मुझे ये मैसेज दिया ना, मेरे घर के चारों ओर सुमान यानी कि कुत्ते, गाय, बटरफ्लाइज, बर्ड्स चारों तरफ चहचहाते हुए घूमते रहते हैं। आपने कहा था मैंने तेरी सुरक्षा के लिए सीधा बड़े मंदिर से सुरक्षा के लिए भेज दिया हूँ। आपका अनंतम शुक्राना है गुरुदेव। मैं हर वो चीज़ आप मुझे बता रहे हैं, जिन चीज़ों से आप अवगत करा रहे हैं, मैं हर पल हर क्षण उन चीज़ों को महसूस कर पा रही हूँ गुरुदेव। आप हमेशा मेरे यूं ही साथ रहिएगा और मुझे राह दिखाते रहिएगा। मैं तो आप इस लायक नहीं कि आपको पा सकूं, लेकिन आपने मेरा हाथ पकड़ा है ना, अब वो हाथ कभी मत छोड़ना गुरुदेव। अपने साथ सांसों की मेरी अंतिम सांस तक मेरे साथ रहना और इस जन्म क्या आने वाले हर जन्म में आप मेरे साथ रहिएगा गुरुदेव। यही आपसे प्रार्थना करती हूँ, सही राह पे चलाइएगा। मेरा जो बच्चा जीवन है उनकी हर श्वासों को सही जगह में लगा सकूं, अपने जीवन को सार्थक कर पाऊं, वो सामर्थ्य मुझे दीजिएगा गुरुदेव। अपनी सेवा मुझे बख्शिएगा गुरुदेव, यही आपसे प्रार्थना है। मेरा शुक्राना अब मैं जब करने बैठी हूँ ना तो अभी तो कहीं ना कहीं भूल ही जाती हूँ। इतने शुक्राना है, हर क्षण हर घड़ी आपसे जुड़ने के बाद शुक्राना बन चुका है मेरा जीवन, मेरा सत्संग बन चुका है। हाँ, ये बात मैं बताना चाहूँगी कि मैं आपसे जुड़ी थी, मैं गुरुदेव से जब जुड़ी संगत जी, उस अभी मुझे एक महीना भी होने का है, कंप्लीट वन मंथ भी होने का है, बट गुरुदेव ने इतनी रहमतें की हैं मुझ पर कि मैं बता नहीं सकती हूँ। और मुझ मेरे जुड़ने के पूर्व ही हमारे घर की छत पर कबूतर मरा हुआ हमें मिला था और बाद में मुझे पता चला कि गुरुदेव इस तरह से भी संकट काटते हैं। तो मेरे जुड़ने के पहले ही उनकी रहमतें मुझे मिलना शुरू हो गई थी। और आज मुझे यह मैसेज भी आया कि बेटा तेरे जन्म लेने के पूर्व ही मैं तेरा सब कुछ ठीक कर देता, मैं तेरा सब ठीक कर दिया था। तो मैं क्या कहूँ, गुरुदेव परमपिता परमेश्वर हैं, वो सब जानते हैं। जन्म के पूर्व, जन्म मृत्यु के पश्चात हर एक क्षण, हर श्वासों को वो जानते हैं कि कब क्या होने वाला है। वो सब कुछ पहले से ही सेटिंग कर देते हैं। उनकी हर रहमतों के लिए उनका शुक्राना है। मेरा बेटा के लिए उन्होंने मैसेज दिया कि उसका पर जो संकट आया था वो मैंने काट दिया, उसके लिए शुक्राना। मुझ पर मारण क्रियाएं की गई, एक बार नहीं कई बार की गई, वो सब आपने काट दी, उन सब के लिए आपका शुक्राना। हम तो जान भी नहीं इस पाते गुरुदेव, हमें समझ ही नहीं है ये सारी चीज़ों की।
और आप समझ कर जानकर सब कुछ ख़त्म कर देते हैं, फिर हमें निश्चिंत बना देते हैं कि बेटा मैंने सब ठीक कर दिया। आपकी हर रहमतों के लिए शुक्राना गुरुदेव। और बस आपसे यही अरदास है कि हम हम सारी संगत पे अपनी रहमत यूँ ही बरसाते रहिएगा गुरुदेव, सही राह पर हमें चलाते रहिएगा। हर एक के जीवन में सुख समृद्धि शांति लाइए, सत्संगति दीजिए, सही राह पर हमें चलाइएगा गुरुदेव। यही आपसे अरदास है गुरुदेव। मैं और क्या कहूँ, मैं अपने शुक्राना सत्संग और भी शेयर करना चाह रही थी, पर इस वक्त मैं कहीं ना कहीं बोल रही हूँ। आपने मुझे जो कहा था गुरुदेव की, तो इस तरह से कर ले माता रानी का आज नवरात्रों में आपने हर एक दिन मुझे, हर एक दिन मुझे आशीष दिए हैं, हर एक दिन मुझे रहमतें बख्शी हैं, हर एक दिन आपने ब्लेसिंग्स दिए हैं। मेरा हर एक दिन नवरात्रों का ब्लेसिंग्स में गया। हाँ, यस, मैं संगत जी ये बताना चाहूँगी कि गुरुदेव ने मुझे कहा था कि आज मैं तुझे दर्शन दूंगा, और कल रात को, कल रात को मुझे गुरुदेव ग्रीन कलर की बटरफ्लाई थी, मतलब ड्रीम में ग्रीन कलर की बटरफ्लाई थी, आज रात की बात है ये, और उसमें उस बटरफ्लाई में ब्लैक कलर के छोटे छोटे स्पॉट्स बने हुए थे, और वो बटरफ्लाई मेरे साथ कितनी देर तक खेलते रही, कभी मेरे सिर पे बैठ रही थी, कभी मेरी हाथ पे आ रही थी। थोड़ी बड़ी थी वो, मतलब नेचुरली जो आ, उनका शेप होता है, जो साइज होता है, जो आकार होता है, उससे थोड़ा बड़ा था। और वो कभी मेरे हाथ में बैठ रही थी, कभी मेरे सिर पे बैठ रही थी। और मुझे ये महसूस हुआ था संगत जी की कल रात को शाम से मुझे बहुत हैवी फील हो रहा था, यूँ लग रहा था किसी ने कुछ किया है, निगेटिव एनर्जी सेंड की है, ऐसा मुझे महसूस हो रहा था। रात के दो ढाई बजे तक मैं सो भी नहीं पाई थी, बेचैनी महसूस हो रही थी बहुत। और उसके बाद जैसे तैसे मैंने जाप शुरू किया गुरुदेव का, और उनका एक भजन मैं हमेशा गुनगुनाती हूँ, तेरी चरणा में यही अरदास दाता। तो ही ये पंक्तियाँ मुझे बहुत पसंद है, ये भजन मैं हर पल गुनगुनाते रहती हूँ, ज़्यादातर गुनगुनाती हूँ। और उनका ही मंत्र जप करते मैं सोई हुई थी, तो जैसे तैसे मुझे थोड़ी नींद लगी। नींद थोड़ी यूं ही थी कि थोड़ी लगी थी, थोड़ी नींद में थी, थोड़ी जगी हुई थी। और उस समय वो बटरफ्लाई में मेरे आसपास फुल टाइम रही है और सुकून भरी नींद फिर मैं सो पाई। और जैसे ही मैं उठी तो मुझे वही उसी कलर की वैसे ही बटरफ्लाई मुझे ठीक मेरे घर के पीछे से जाते हुए दिखी, ऑरेंज कलर की बटरफ्लाई दिखी। मैंने तुरंत कहा जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। और इन्हीं नवरात्रों में उसके one day one day before रात को मुझे सपना आया था, जैसा मैंने कहा कि मुझे वो भजन की पंक्तियाँ बहुत पसंद है, तेरे चरणा में मेरी अरदास दाता। तो गुरुदेव की श्री चरण ऐसी कोई कांच की प्लेट है और मुझे ड्रीम दर्शन हुई कि उनकी चरण वो पहले एक पे चरण रखा उन्होंने उस कांच की प्लेट में, फिर दूसरा रखा और उस कांच की प्लेट के नीचे से मुझे उनके चरणों के वो नीचे का, उनका जो नीचे का जो तलवा है ना, उसके साक्षात मुझे दर्शन हो रहे हैं और वो उस पर खड़े हुए हैं, वो बैठे हैं, वो सिंहासन पर बैठे हुए हैं और उनके मुझे दर्शन हो रहे हैं। तो इस तरह से उन्होंने मुझे बहुत प्यारा ड्रीम दर्शन दिया। शुक्राना गुरुदेव, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी, आपने मुझे ड्रीम दर्शन दिया, ओम स्वरूप में दर्शन दिया, आपके चरण स्वरूप के मुझे दर्शन कराए। आपने स्वप्न में बटरफ्लाई के रूप में आकर मेरे मुझ पर जो निगेटिविटी भेजी थी उसे पूरी तरह से काट दिया। तो मुझे हर तरह से आपने सुरक्षित रखा। नवरात्रों में आपने मुझे, यस, आपने मुझे कहा था अष्टमी के दिन कि आज मैं अष्टमी का दिन है, तुझे मैं बहुत प्यारा सा गिफ्ट भी भेज रहा हूँ। और इतना अच्छा कुरियर आया, अंकल जी ने मेरे लिए न जाने कब न्यू मोबाइल बुक कर लिया था और अचानक मेरे हाथ में वो मोबाइल, नया मोबाइल मिल गया। मेरा मोबाइल ख़राब हो गया था तो मुझे गुरुदेव ने मतलब गिफ्ट के रूप में नया मोबाइल भी भेज दिया। शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी, आपके द्वारा हम सबको, मेरे परिवार को, हम सभी संगत को जो भी ब्लेसिंग्स मिल रही हैं और जो भी कृपाएं आपकी हम सभी पर बरस रही हैं, उन सब के लिए आपका हृदय की गहराइयों से अनंतम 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 शुक्राना गुरुजी। मैं ये दो पंक्तियां जरूर आपके श्री चरणों में समर्पित करना चाहूंगी। मुझे तो मालिक बहुत कुछ दिया है, तेरा शुक्रिया है, तेरा शुक्रिया है। मुझे तूने गुरुवर बहुत कुछ दिया है, तेरा शुक्रिया है, तेरा शुक्रिया है, तेरा शुक्रिया है, तेरा शुक्रिया है। अनंतम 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 शुक्राना गुरुजी। जय गुरुजी, जय गुरुजी संगत जी, जय गुरुजी।
संगत जी, अब हम नेहा आंटी जी का अद्भुत सत्संग सुनेंगे और गलती से भी इस सत्संग को अनदेखा मत करना, वरना महाराज की ब्लेसिंग अधूरी रह जाएगी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।
ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।
जय गुरु जी संगत जी। संगत जी, ये मेरा सेकंड सत्संग है और फ़र्स्ट इसी अंकल जी ने इसी प्लेटफॉर्म पे शेयर करा था। आपका लख लख शुक्राना अंकल जी, जो आपने मेरा सत्संग शेयर करा। शुक्राना गुरु जी। और आज मेरा सेकंड सत्संग है और ये मेरे को शेयर करना है क्योंकि ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग दी है गुरु जी ने मेरी मम्मा को। और काफ़ी टाइम हो गया वैसे तो शुक्राना गुरु जी और मुझे माफ़ करना काफ़ी लेट हो गई मैं भी शेयर करने में। हाँ एक्चुअली मेरी मम्मा की तबीयत ठीक नहीं थी संगत जी। मम्मा की तबीयत कभी जैसे उनको बीपी रहता है, शुगर रहता है और भी और भी कभी कुछ ना कुछ लगा रहता है, एज वाइज जैसे लगा लो आप। तो अब मैंने फ़र्स्ट सत्संग में भी बताया था कि जैसे ब्लैक मैजिक के वो मैसेज वगैरह आते हैं तो परेशान हो गई हूँ मैं भी कि कौन है, कौन कर रहा है, लेकिन गुरु जी बताते हैं कि आपकी फैमिली में ही है, भेदी है तो किसी के आगे अपनी बातें शेयर नहीं करनी, किसी के आगे मत बोला करो, तुमसे जलते हैं। तो पता नहीं गुरु जी तो जाने जान है, गुरु जी को पता है कौन है कौन नहीं। और रही बात मम्मा की तबीयत बहुत ख़राब ऐसी चल रही थी, मतलब हॉस्पिटल तक की ऐसे नौबत आ रही थी, मतलब मम्मा हॉस्पिटल नहीं गए बट ऐसे लग रहा था कि जैसे क्योंकि बहुत ज़्यादा उनको कभी एकदम से बेड पे पड़ जाते थे, कभी खड़े हो जाते थे, कुछ नहीं तो कुछ लगा हुआ था। तो एक दो बार ऐसे ही मेरे पे गुरु जी का मैसेज आया था कि पुत्र अपनी मम्मी की फ़ोटो ना मतलब मेरे कोल रख। तो मैंने, मुझे माफ़ करना गुरु जी, आ, मैंने इतना ध्यान नहीं दिया संगत जी। आ, मैंने एक फिर मेरे पास ना एक मैसेज फ्लैश हुआ, मतलब वो था सत्संग था उसमें, तो मैंने ऐसे ही सुना तो उनकी भी मम्मा की तबीयत थोड़ी ऐसी ख़राब चल रही थी। तो फिर उन्होंने बोला कि पुत्र तेरी माँ ते बहुत बड़ा संकट आ रहा है, तो तू अपनी मम्मा की फ़ोटो मतलब पास में रख, मेरे पास रख। तो उन्होंने क्या करा संगत जी, उन्होंने अपनी मम्मा की फ़ोटो गुरु जी के पास रखी, मैंने उनकी मम्मी बिल्कुल ठीक हो गए। तो फिर एक बार मैंने सत्संग सुना, फिर तीन चार दिन बाद दोबारा ही वो सत्संग मेरे पास आया, मतलब अलग प्लेटफॉर्म पे। तो मैंने जब सुना, मैंने कहा ये सत्संग मेरे पास इतने क्यों आ रहे हैं, मतलब क्या बोलना चाह रहे हैं गुरु जी। फिर मैं एक दिन ऐसी बैठी, मैंने गुरु जी से ऐसी अरदास करी, गुरु जी से बोला कि गुरु जी अगर मैं नहीं समझ पा रही तो आप मुझे प्लीज़ समझाइए, अगर ये आप मुझे इशारा दे रहे हो। तो फिर मैं जैसे ही फ़ोन खोलती हूँ तो मेरी आदत है मैं गुरु जी से बात करके हमेशा फ़ोन खोल के देखती हूँ कि क्या उनका मैसेज है, क्या बोलना चाहते हैं गुरु जी। फिर मैंने फ़ोन खोल के देखा तो गुरु जी ने बोला कि पुत्र मैं तेनू अन्ने दिन दा समझा रहा तू समझदी क्यों नहीं है, मतलब जैसे एक डांट लगाते हैं तो कह रहे देर देर ना कर, और ज़्यादा देर हो जाएगी, ते अपनी माँ दी फ़ोटो मेरे कोल रख।
तो फिर संगत जी बिना देरी करे मैं एकदम से फ़ोटो देखी मैंने मम्मा की छोटो छोटी सी मिली और फिर मैंने वो मतलब गुरु जी के पास रख दी, अरदास करी कि मेरी मम्मा को गुरु जी प्लीज़ ठीक कर देना। मुझे नहीं पता संगत जी, पता नहीं कितना बड़ा संकट आना होगा जो गुरु जी ने ये बात बोली, क्योंकि दो दिन तक मेरी मम्मी बेड से नहीं उठ पा रहे थे। मतलब इतनी वीकनेस हो रही थी मम्मा को और मैं बस गुरु जी से अरदास ही कर रही थी, गुरु जी प्लीज़ मेरी मम्मा को ठीक कर देना। पता नहीं एक अजीब सी नेगेटिविटी जैसे आ जाती है माइंड में, वो किस वजह से हो रहा है, ब्लैक मैजिक से क्या है मुझे नहीं पता। गुरु जी जाने जान है, गुरु जी को पता है कौन क्या कर रहा है। तो शुक्राना गुरु जी, मेरी मम्मा बिल्कुल ठीक हो गए आपकी कृपा से, आपने जो ब्लेसिंग दी मेरी मम्मा को, और बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा इन सब चीज़ों का। फिर मुझे लगा कि वो मैसेज मेरे लिए था संगत जी, कभी भी कोई मैसेज आता है, ये गलती मैंने भी बहुत कर रखी है, मुझे माफ़ करना गुरु जी। तो सच में वो मैसेज हमारे लिए ही होता है, हम ही पागल हैं जो नहीं ये बात समझते कि नहीं हमारे लिए नहीं होगा। और मैं तो ख़ास तौर पे कि नहीं ये ऐसा नहीं है, जैसे ब्लैक मैसेज के ना इतने सारे आते थे तो मैं सोचती थी यार ये ऐसे क्यों, कोई क्या करेगा, मतलब हमने किसी के साथ बुरा नहीं करा। फिर वो एक दो करके मतलब अब अब तो खैर मैं समझ गई ये सारी बातें, पहले मैं बहुत ज़्यादा इग्नोर कर देती थी और फिर धीरे धीरे सुनने लगी तो बहुत ज़्यादा ना परेशान सी हो गई कि कौन है, मतलब कौन है घर का या बाहर है। मतलब कहते हैं ना संगत जी, हम परेशान हो जाते हैं सोच सोच के कि कौन होगा, हर, हर किसी को एकदम ऐसे देखने लग जाते हैं कि कौन घर आ रहा है, क्या हो रहा है, लेकिन कुछ समझ नहीं आता। बस गुरुजी पे छोड़ा हुआ है, बस गुरुजी कहते हैं भेद ही अपना भेद किसी को नहीं दसना पुत्र, किसी के आगे गल नहीं करनी, अपने घर की बातें नहीं बतानी, क्योंकि लोग तुम्हें नहीं पता कौन तुम्हारे अपने हैं और कौन तुमसे जलते हैं। तो घर की बात घर तक ही रखनी है, और अगर कोई भी बात करनी है तो मेरे स्वरूप के आगे बैठ के मेरे नहीं गल्ला करा कर। तो शुक्राना मुझे सत्संग बहुत थे संगत जी, लेकिन ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी था सत्संग जो मुझे शेयर करना था। आपका लख लख शुक्राना गुरु जी, लख लख शुक्राना जो मेरी मम्मा को आपने ठीक करा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा उस टाइम टेंशन में आ गई थी और मेरे साथ भी कुछ ऐसे ही हो रहा है। अभी मैं बुधवार को सत्संग सुन रही थी तो मुझे मैं मतलब मुझे मतलब मैसेज दिया गुरुजी ने कि पुत्र संडे तक अपना ध्यान रखी। वही मतलब तीन चार दिन जो भी था तो मैं भी थोड़ा सा डर गई। मैंने कहा गुरुजी मतलब अब गुरुजी बोलते हैं तो थोड़ा माइंड में आ ही जाता है। तो मैं सोचने लगी, मैंने कहा यार पता नहीं क्या होगा। तो वाकई में संगत जी मेरे साथ क्या हुआ, जैसे मेरे कभी हल्का सा हाथ पे चोट लग रही है, कभी पैर पे लग रही है, कभी मैं एकदम से स्लिप हो रही हूँ, मतलब इतना नहीं हो रहा कि मुझे दर्द हो रहा है या ज़्यादा चोट लग गई, पर जैसे गुरु जी संकट काटते हैं ना, तो वो संडे तक मेरे साथ कुछ ना तो कुछ लगा रहा, जैसे कि गुरुजी ने जो अपना मैसेज दिया था और उसको मैंने थोड़ा सा माइंड में रखा हुआ था कि नहीं यार बाहर नहीं जाना या फिर ये सब नहीं करना। तो शुक्राना गुरुजी, लख लख शुक्राना। और गुरु जी मुझे ये भी कहते हैं कि पुत्र, तू इतनी जगह से घिरी हुई है, पर तू टेंशन मत ले कि मैंने तेरे को चारों तरफ़ से प्रोटेक्ट किया हुआ है। मैं चारों तरफ़ से तुझे ब्लेसिंग दे रहा हूँ। और संगत जी, मैंने जैसे बताया था पहले भी फ़र्स्ट सत्संग में अपने कि मेरे को ना गुरु जी ने वीरवार ब्लेस किया हुआ है, शुक्राना गुरु, अनंतम शुक्राना। मैं वीरवार गुरु जी के जाती हूँ, इसलिए हमारे यहाँ बस लगी हुई है। तो मैं मतलब कि हम मम्मा, मैं, भैया जाते हैं और फिर मैं वहाँ गई अभी वीरवार। मेरे को क्या हुआ ना, जैसे मैं हम बस से उतरे तो अंकल जी ने मुझे मतलब हम जा रहे थे, जैसे चल के अंदर जाते तो एक अंकल जी मिले और उन्होंने एकदम से गुरु जी का मेरे को स्वरूप दिया। शुक्राना अंकल जी, शुक्राना गुरु जी। फिर थोड़ी आगे और गई, फिर दोबारा एक अंकल जी ने मुझे स्वरूप दिया, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना अंकल जी। उसके बाद हमने अंदर दर्शन करे, बहुत अच्छे दर्शन हुए। शुक्राना गुरुपा बड़े मंदिर बुलाने के लिए, अच्छे से दर्शन कराने के लिए, चाय प्रसाद, लंगर प्रसाद, जल प्रसाद, शुक्राना शुक्राना। और उसके बाद मैं फिर जब वहाँ से आने लगी तो मतलब ऐसे ही बाहर जब हम निकलते हैं तो एक अंकल जी हैं तो वो अंकल जी ऐसे ही देख लेते हैं मुझे तो मैं उनके पास गई, फिर थोड़े से हमारे जान पहचान के हैं तो ऐसे मैं जैसे जिनको भी देखती हूँ तो जय गुरु जी करती हूँ। तो मैंने उनको जय गुरु जी करा तो थोड़े टाइम पहले की बात है। ऐसी मैं और मेरे मतलब दीदी नॉन में है तो हम ऐसे जा रहे थे तो एक बार ना उनको अंकल जी ने ब्रेसलेट स्वरूप दिया गुरु जी का। तो मैं उनके साथ थी, थोड़े टाइम पहले की बात है। तो जब उन्होंने मेरे को देखा तो कह रहे अभी नहीं है, पर आपको नेक्स्ट टाइम ज़रूर देंगे। तो फिर वो मेरा नंबर रखा उस दिन तो जब मैं गई तो अंकल जी ने मुझे देखा और मैंने एकदम से अंकल जी को बोली ये बात अपने मुँह से कि मेरा ब्रेसलेट स्वरूप अंकल जी कह रहे हाँ और आज आपको तीनों चीज़ें मिलेंगी। आज आपको ब्रेसलेट स्वरूप भी मिलेगा, लॉकेट स्वरूप भी मिलेगा और गुरु जी का पॉकेट स्वरूप भी मिलेगा। तो शुक्राना गुरुपा अनंतम अनंतम शुक्राना। फिर उसके बाद वो मैं लेके जैसी बाहर आने लगी तो फिर बाहर और गई जहाँ हम बसें थोड़ी खड़ी रहते तो थोड़ा चलना पड़ता है। तो फिर मैं वहाँ से जैसे जा रही थी तो एक अंकल जी फिर दोबारा से आए मेरे पास तो उन्होंने स्वरूप दिया और वो स्वरूप गुरु जी का ऐसा था कि गुरु जी के छोटे छोटे स्वरूप करके बारह स्वरूप थे उसमें। शुक्राना गुरुपा अनंतम अनंतम शुक्राना इतनी ब्लेसिंग देने के लिए मुझे। और फिर मैं जैसे बस में बैठी अनंतम शुक्राना गुरुपा आपका तो बस में बैठते साथ ही हमारे जो अंकल जी थे जो बस लेके जाते हैं, फिर अंकल जी ने पूरी बस में सबको वो कैलेंडर स्वरूप दिए <laughs> गुरु जी के, शुक्राना गुरुपा अनंतम अनंतम शुक्राना। और उस टाइम पे क्या हुआ एक्चुअली सॉरी संगत जी मैं बताना भूल गई थी।
और जब वीरवार मैं गई, बुधवार जैसे मैंने सत्संग सुना था ना तो गुरुजी ने मुझे बोला था संडे तक अपना ध्यान रखियो। सॉरी मैं बताना भूल गई थी। तो फिर मैं जब वीरवार गई थी तो मतलब मंदिर के अंदर एंटर होते साथ ही ना मेरे पैर पे बड़ी ज़ोर से लगी, मतलब पैर का जो अंगूठा होता है थम, तो बड़ी ज़ोर से लगी। एक सेकंड के लिए ना मैं जैसे सुन पड़ गई, तो जैसे हम पैर के ऊपर पैर रख देते हैं तो मैंने मतलब ऐसे रख दिया और मतलब एक दो सेकंड में मतलब वो ठीक हो गया था। तो शुक्राना गुरुपा, क्योंकि पता नहीं कितना बड़ा संकट था जो आपने काटा। और फिर उसके बाद जब मैं आ गई थी वहाँ से, इतने सारे स्वरूप गुरु जी ने जो ब्लेसिंग तो दी थी मुझे, शुक्राना गुरुपा। फिर जब मैं बस में बैठी तो फिर उसके बाद जब अंकल जी ने मुझे कैलेंडर स्वरूप दिया, तो कैलेंडर स्वरूप मैंने ऐसे पकड़ा हुआ था, तो ऐसे हल्का सा ऐसे ऊपर करा, तो ऊपर करते साथ ही मेरे हाथ पे बड़े मतलब एक ना कट सा लगा गुरु जी के स्वरूप से ही लगा, तो वो हल्का सा, लेकिन उसमें जैसे एक चींटी काट दी ना, इतना सा पेन हुआ था मुझे, और उसमें से ना ब्लड निकलने लग गया। तो मेरे को समझ नहीं आई, नीचे पैर पे लगी, ऊपर हाथ पे, तो मेरे ख्याल से मुझे बहुत बड़ा संकट कुछ होना था, जो कहते हैं ना पूरे शरीर पे लगना होगा, क्योंकि नीचे से ऊपर तक का, और नीचे वाले पैर पे भी थम पे लगी, ऊपर हाथ पे भी थम पे लगी मेरे, तो ब्लड निकला था। तो वो बस गुरु जी का शुक्राना कि जो हल्के में काटा गुरु जी ने, पता नहीं कितना बड़ा आना होगा। शुक्राना गुरु का, अनंतम अनंतम शुक्राना। तो फिर घर पे आई मैं, तो घर पे आके फिर जब मैंने मैसेज देखा तो गुरुजी ने वही बात बोली कि पुत्र मैं क्या सी ना चारों तरफ तेनू मैं ब्लेस कर रहा, तू टेंशन ना ले, तेरा प्यो तेरे नाल खड़ा है। शुक्राना गुरुपा, अनंतम अनंतम शुक्राना। आपकी तो जितनी वड्याई करो उतनी कम है गुरुपा। आप हर टाइम प्रोटेक्ट करते हो, हमेशा हमेशा छोटी से छोटी बातों का ध्यान रखते हो, कुछ भी होने वाला होता है आप पहले ही बता देते हो। तो शुक्राना गुरुपा, अनंतम शुक्राना। अब मैं अपने सत्संग को यही विराम देती हूँ, और भी सत्संग है बट वो मैं बाद में शेयर करूँगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था जो मुझे अभी करना था। और गुरु जी सब संगत पे अपनी कृपा करना, सरबत भला गुरु जी। जो संगत मेरा सत्संग सुन रही है उन पे सब पे कृपा अपनी बनाए रखना। और अंकल जी अंकल जी को भी जो सेवा आपने दी, अंकल जी हमेशा ऐसी सेवा करते रहे, उनकी फैमिली को भी ऐसी ब्लेसिंग देना गुरुपा, अंकल जी को भी ब्लेसिंग देना। शुक्राना गुरुपा, अनंतम अनंतम शुक्राना, शुक्राना अंकल जी, शुक्राना संगत जी जो मुझे ये मौका दिया सत्संग दोबारा शेयर करने का। आपका लख लख शुक्राना। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। मुझसे बोलने में कोई भी गलती हो गई तो मुझे प्लीज़ माफ़ करिएगा गुरुपा, मुझे माफ़ करिएगा संगत जी।
मुझे माफ़ करना अंकल जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।
संगत जी, आज हम आपको श्री रुद्र संहिता का द्वितीय खंड का पैंतीसवां अध्याय पढ़कर नहीं सुना पाएँगे। वो आप कुछ दिनों में सुनेंगे। जब तक आप गुरु जी के सत्संग सुनते रहें, गुरु जी का मंत्र जाप करते रहें। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी, अगर आपको आज का सत्संग अच्छा लगा हो तो आप इस सत्संग को और संगत के साथ ज़रूर साझा करें, जिससे वो भी महाराज का दिव्य आशीर्वाद प्राप्त कर सके। जय गुरु जी।